अगर आप लोगों ने बीएड, बीटीसी, डीएलएड या फिर दो साल का कोई भी टीचर ट्रेनिंग कोर्स किया हुआ है तो आप लोगों के लिए राजस्थान में टीचर बनने का सुनहरा मौका है। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan eligibility examination for teacher सन 2021 यानी कि रीट सन 2021 के लिए राजस्थान की सरकार ने विज्ञप्ति निकाल दी है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस विज्ञप्ति के मुताबिक राजस्थान में टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि जिसको हम लोग रीट के नाम से यानी कि Rajasthan eligibility exam for teacher के नाम से जानते हैं, वो कराया जाएगा। ये जो इम्तिहान होगा कब होगा? 25 अप्रैल को होगा। और इसके लिए जो आवेदन होगा वो कब से होगा? तो इसके लिए आवेदन आपका 11 जनवरी सन 2021 से होगा और इसकी आखिर जो तारीख होगी वो 8 फरवरी सन 2021 होगी। फॉर्म के लिए आपको महज़ 550 रुपये पे करने होंगे। अगर आप सिर्फ एक स्तर या फिर दूसरे स्तर यानी कि लेवल वन या लेवल दो की सिर्फ एक परीक्षा देना चाहते हैं तो आपको महज़ 550 रुपये पे करने पड़ेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आप प्रथम स्तर और द्वितीय स्तर यानी कि दोनों लेवल के एग्ज़ाम दें तो आपको 750 रुपये देने पड़ेंगे। अब देखिए दोस्तों, अगर आप लोग ये इम्तिहान दे लेंगे तो आपको सीधे राजस्थान में नौकरी मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से आप सीटेट पास करते हैं तो उसके बाद से भी आपको K V S, N V S, ठीक है, और सुपर टेट वगैरह देना पड़ता है। लेकिन राजस्थान में आप इस इम्तिहान को पास कर लेंगे तो सीधे आपको नौकरी मिल जाएगी। इम्तिहान कैसे होता है? बिल्कुल सीटेट के पैटर्न पे ये एग्ज़ाम होता है। अगर मैं लेवल वन यानी कि प्राइमरी की बात करूं तो प्राइमरी में पांच पार्ट में क्वेश्चन पेपर डिवाइडेड होता है। जो पहला पार्ट होता है वो होता है सीडीपी, जिसके कि तीस क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन एक एक नंबर का होता है। उसके बाद दूसरे पार्ट में आपका ईवीएस होता है। ईवीएस से भी आपके तीस सवाल पूछे जाते हैं। और उसके बाद तीसरा जो पार्ट होता है आपका मैथ्स होता है। मैथ्स से भी आपके तीस सवाल होते हैं। उसके बाद आपको लैंग्वेज चुनने का ऑप्शन होता है। अगर आप लोग फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी को चूज़ कर रहे हैं तो हिंदी से भी आपको तीस सवाल देखने को मिलेंगे। और अगर आप सेकेंड लैंग्वेज उर्दू को चूज़ कर रहे हैं तो उर्दू से भी आपको तीस सवाल देखने को मिलेंगे। यानी कि टोटल एक सौ पचास सवाल होंगे और एक सौ पचास सवालों में से आपको अपने परफॉर्मेंस को अच्छे से अच्छा करना है।
मैंने ये तो बता दिया कि बिल्कुल सीटेट की तरह राजस्थान टेट में भी 150 सवाल होंगे। अब आप लोगों के मन में सवाल ये पैदा हो रहा होगा कि उर्दू का सिलेबस क्या है, उर्दू के कैसे सवाल पूछे जाएंगे, क्या पेडागोजी के सवाल ज़्यादा होंगे या फिर ग्रामेटिकल क्वेश्चन भी होंगे। तो पूरा syllabus Rajasthan eligibility exam for teacher का सिलेबस सन 2021 के लिए मैं आप लोगों के लिए लेके हाज़िर हुआ हूँ। पहले मैं उन लोगों के लिए डिस्कस कर रहा हूँ जो लोग उर्दू को as a first language choose करेंगे। ठीक है, आप फर्स्ट लैंग्वेज चूज़ करें या फिर सेकेंड लैंग्वेज चूज़ करें, सिलेबस में बहुत कम ही बदलाव देखने को मिलेगा। मान लीजिए कि आपने उर्दू को फर्स्ट लैंग्वेज के तौर पर और हिंदी को सेकेंड लैंग्वेज के तौर पर चूज़ किया है, तो आपका उर्दू का सिलेबस क्या होगा। सबसे पहले आपको नसरी इक़्तिबास पर मबनी सवालात होंगे, यानी कि आपको पैसेज दिए जाएंगे जो कि प्रोज के होंगे और उससे रिलेटेड कुछ सवालात होंगे। साथ ही साथ इबारत, फ़हमी, मानी, अल्फाज, एराब, वाहिद जमा, मुज़क्कर, मुअन्नस, मुतज़ाद, मुतरादिफ़ यानी कि हम माना जिसको हम लोग कहते हैं सिनोनिम्स, और रमूज़ औकाफ़ यानी कि जिसको हम लोग पंक्चुएशन कहते हैं, उससे रिलेटेड सवाल होंगे। ठीक है, नसरी इक़्तिबास पर मबनी सवाल के बाद आपको नज़्म पर मबनी सवाल भी होंगे, यानी कि नज़्म के इक़्तिबास पर मबनी सवाल भी होंगे। यहाँ पे बाय मिस्टेक दोनों नसरी लिख दिया गया है। ठीक है, और साथ ही साथ मवाद की समझ, उसके बाद ग्रामर की बात करें तो फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ूल, फ़ेल लाज़िम, फ़ेल मुतअद्दी, जुमले के अक़साम और ज़माना, इससे रिलेटेड सवाल देखने को मिलेगा। यानी कि पैसेज होगा और ग्रामेटिकल क्वेश्चन होंगे। ग्रामर में और क्या क्या चीज़ें होंगी, इस्म और इस्म के अक़साम, ज़मीर और ज़मीर की किस्में, सिफ़त और उसकी किस्में, मुहावरे और कहावतें वगैरह होंगी। और साथ ही साथ लिटरेचर से भी रिलेटेड कुछ सवाल होंगे। इसमें आपको असनाफ़ नसर व नज़्म यानी कि असनाफ़ नसर की बात करें तो नाविल, अफसाना, दास्तान, ठीक है, ये सब रहेगा। नज़्म की बात करें तो गज़ल, मरसिया, कसीदा वगैरह से सवाल होंगे। ठीक है, तो आपने क्या देखा, आपने ये देखा कि पैसेज होगा, उसके बाद ग्रामेटिकल क्वेश्चन होंगे और लिटरेचर के भी सवाल होंगे। उसके बाद पेडागोजी के सवाल होंगे। बहुत हल्के लेवल की पेडागोजी है। अगर आप लोगों ने Urdu pedagogy Haidari study point से पढ़ी हुई होगी तो आपके लिए ये पेडागोजी बहुत ही आसान होगी। उर्दू ज़बान की तदरीस के मकासिद, उर्दू ज़बान की तदरीस के उसूल और तदरीसी तरीक़ाकार आपके सिलेबस में शामिल है। साथ ही साथ ज़बान की जो महारतें हैं, लैंग्वेज स्किल हैं, भाषाई कौशल जिसमें सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना आता है, ये आपके सिलेबस में शामिल है। और उनकी नशो नुमा यानी कि उसका जो विकास होता है, डेवलपमेंट होता है, कैसे होता है, उर्दू निसाब तालीम, उर्दू पढ़ना और लिखना सिखाने के तरीके, ज़बान की तदरीस में मुआविन अशिया यानी कि टी एल एम वगैरह से रिलेटेड सवाल होंगे।
जांच और उसके तरीके, मारूज़ी और मुसलसल जांच जिसको हम लोग सी सी के नाम से जानते हैं, उससे रिलेटेड सवाल भी होंगे और मुसलसल जांच की किस्मों से रिलेटेड भी सवाल होंगे। तो ये आपका है लेवल वन के लिए, ठीक है, लैंग्वेज वन यानी कि क्लास वन टू फाइव का सिलेबस। अब लैंग्वेज टू का भी सिलेबस मैं आपके सामने यहाँ पे डिस्कस कर दे रहा हूँ। लैंग्वेज टू में आपको क्या होगा, सबसे पहले नसरी इक़्तिबास पर मबनी सवालात होंगे जैसा कि लैंग्वेज वन में था, ठीक है। इसमें इबारत फ़हमी, ठीक है, उसके बाद फ़ेल फ़ाइल मफ़ूल जुमले की अक़साम, हैयत और रमूज़ औक़ाफ़ और ज़माना वगैरह पे मबनी सवालात होंगे। फिर शेरी जुज़ पर मबनी सवालात होंगे, यानी कि एक नज़्म आपको दे दी जाएगी, ठीक है, और उससे रिलेटेड सवाल होंगे। और साथ ही साथ आपको शेर फ़हमी, मानी, अल्फाज, रदीफ़, काफ़िया, तशबीह, ठीक है, तलमीह, मुबालगा, हुस्न तालील वगैरह से रिलेटेड सवाल होंगे। अब ये देखिए लैंग्वेज टू में ये आपको कुछ ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, यानी कि आपको जो सेनातें हैं वो भी पढ़ना पड़ेगी। शेर आपको दे देगा, जैसे कि आपको शेर दे देगा कि प्यासी जो थी सिपाही खुदा तीन रात की, साहिल से सर पटकती थी मौजें फुरात की, इस शेर में कौन सी सनत है, तो आपको बताना पड़ेगा हुस्न तालील है। तो इस तरह से सवाल भी आपको लैंग्वेज टू में देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ आपको ग्रामेटिकल क्वेश्चन यानी कि हरूफ और हरूफ के अक़साम, इस्म और इस्म की किस्मों, ज़मीर और ज़मीर की अक़साम, मुहावरे और कहावतों पर मबनी भी सवाल होंगे। उर्दू इमला और रस्मुल ख़त, उर्दू ज़बान की तदरीस और लिसानियात, ठीक है, ये सभी सवालात आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आपको उर्दू ज़बान की तदरीस के उसूल, उर्दू पढ़ना और लिखना सिखाने के तरीके, तदरीसी तरीक़ेकार, उर्दू तदरीस के लिए मनसूबा बंदी यानी कि लेसन प्लान, सालाना मनसूबा, यूनिट का मनसूबा, सबक का मनसूबा, ये सभी भी आपके सिलेबस में शामिल हैं। इसके अलावा तदरीस ज़बान की मुश्किलात जो हैं, जैसे कि आपका जो लर्निंग डिसऑर्डर है, जैसे आप कह सकते हैं डिसलेक्सिया, डिसकैलकुलिया, अफेजिया वगैरह से रिलेटेड सवाल भी होगा। जदीद तदरीसी तरीके जो हैं, इनोवेशन जो है, उससे रिलेटेड सवाल होगा। मारूज़ी और मुसलसल जांच या अंदाज़ कद्र और रेमेडियल टीचिंग यानी कि उपचारात्मक शिक्षा जिसे हिंदी में कहते हैं, मुआलजाती तालीम पर भी मबनी सवाल होंगे। तो दोस्तों ये है आपका राजस्थान टेट का सिलेबस उर्दू का। उम्मीद करता हूँ कि सिलेबस आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोगों के लिए राजस्थान में नौकरी को हासिल करने का बहुत ही सुनहरा मौका है। बस आप इस इम्तिहान को पास करेंगे, सीधे आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, ठीक है। एक बात मैं आपको बता दूं, जो राजस्थान टेट होगा वो दो लेवल में होगा, एक होगा लेवल फर्स्ट, ठीक है। लेवल फर्स्ट में आपके बीटीसी वगैरह वाले, बीटीसी डीएलएड वगैरह वाले देंगे और लेवल टू में आपके बीएड जो लोग किए रहेंगे वो अप्लाई कर सकते हैं। बीएड वाले लेवल टू में अप्लाई करेंगे, लेवल वन में बीएड वाले एलिजिबल नहीं है। जिस तरह से उत्तर प्रदेश में प्राइमरी में भी बीएड वाले भर सकते हैं, लेकिन राजस्थान ने सीधे सीधे अपने विज्ञप्ति में ये बात कही है कि बीएड वाले जो हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं लेवल वन में। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि डीएलएड एवं बीएलएड योग्यताधारियों के हितों को ध्यान में रखकर बीएड योग्यताधारियों को इसमें शामिल नहीं किया गया है। यानी कि लेवल वन में, एल वन में बीएड योग्यताधारियों को शामिल नहीं किया गया है। क्यों? क्योंकि बीएड योग्यताधारियों के लिए L two, grade two, grade one आदि कई विकल्प मौजूद हैं। यानी कि प्राइमरी में बीएड वाले शामिल नहीं हैं, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है, ठीक है। बिल्कुल सीटेट के पैटर्न पे पेपर वन आपसे पूछा जाएगा, पेपर टू का सिलेबस भी मैं आपको डिस्कस कराऊंगा। साथ ही साथ बारी बारी से मैं राजस्थान टेट में पूछे जाने वाले सभी सब्जेक्ट जैसे कि चाइल्ड डेवलपमेंट, उसके बाद ईवीएस, उसके बाद मैथ, उर्दू का तो मैंने डिस्कस करा ही दिया, उसके बाद हिंदी के सिलेबस को बारी बारी से डिस्कस कराऊंगा। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो हम लोग Rajasthan eligibility exam for teacher सन 2021 की पूरी तैयारी करेंगे और राजस्थान में अपनी एक सीट पक्की करके रहेंगे। अब जो लोग उत्तर प्रदेश के या फिर राजस्थान के अलावा किसी और ज़िले के हैं, वो ये लोग वो लोग ये सोच रहे होंगे कि क्या हम लोग अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। बिल्कुल यूपी वाले भी यानी कि अदर स्टेट वाले भी एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा मौका है, आप लोग इस इम्तिहान के लिए तैयारी कीजिए। सीटेट की तैयारी तो आप कर ही रहे हैं, साथ ही साथ इसकी भी तैयारी आपकी हो जाएगी, क्योंकि लगभग सिक्सटी परसेंट सिलेबस सी से सीटेट से Rajasthan eligibility exam for teacher का मैच कर रहा है, सिक्सटी परसेंट मैच कर रहा है। तो आप लोग लगे रहिए, बेस्ट ऑफ लक।